नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं डीबीस टीवी तो चले शुरात करते हैं आज की प्रमुखः पर आज आप सभी को तीन मामलों की जानकारी देने के लिए यहाँ पर बुलाए हैं सरव्रतम आपको बताना चाहेंगे कि परसौनी थाना अंतरगर्त परशुरामपूर जो गाउं है वहाँ पर कुछ लोगों द्वारा चोरी की मोटर साइकल रखने इत्यादी को लेकर सुचना जिसके सत्यापन और अवश्यक करवाई के लिए परस्वानी थाना प्रभारी श्रीमती सुनीता जी गए जी वहाँ पर उन्हें ने सत्यापन के क्रम में वहाँ पर से एक मोटर साइकल को बरामत किया साथ ही जो व्यक्ति था दो एत्नीन दो अप्राविया को पकड़ा गया इनके अंदर केसेस दर्जने पूरु से ये तीनों अभ्योग तरह चुके हैं इनके साथ साथ एक कट्टा और बोली बरामत हुई है तो ये परस्वानी थाना की जीवमेंट थी इसके अतिरिक हम आपको बताना चाहेंगे कि आज सुबह एक विवादित जमीन पे कबजा करन देश से कुछ अपरादियों द्वारा वहां पर डेरा डाला गया था जिसकी सूचना प्राप्ति गया अवश्यक कारवाई है तू अपर थाना द्यक्ष जो रिगा गया है मनीश कुमार वह वहां गया अपने दलबल के साथ ये वह मुंको अप्रिहंट किया गया उनके दो मोटरसाइकल बरामद हुई जिसमें से की एक मोटरसाइकल चोरी की है उनसे मोबाइल इत्यारी बरामद हुई है और एक डेसी पिस्टल और तीन कार्तूस बरामद भी हुई इनलों का उद्देश मुकिता उस जमीन को अपने पल प्रयोक्त करके वहां पर उसका अपना चाहरे तार से जमाना था जो अपरात कर्मी वहां गिरतार होए हैं वह संजय कापर उर्फ कालू अंकित कुमार और जो तीसरा अपरात कर्मी है राम कृष्ण शर्मा उर्फ गुद्डू सिंग जो की एक कुख्यात है उस पसफूरी अपरात कर्मी है उसके विरुद्ध को एक कांग दर्ज हो है 356 जिसके तहत तीन बच्चियां जो है वो मेजर गन खाना से च्वेटर से इनो माइनर बच्चियां थी वो अचानक से गुम्चुदा हो गई थी उनके गुम्चुदगी का रिपोर्ट दर्ज किया गया था जाच के क्रम में हम लोगों के तकनीके अन को सुराग मिला टेक्निकल टीम मेजर गन खाना के अधिकारी खासकर जो अनुसरा नान करता है पंकश कुमार उनके द्वारा एक टीम बना कर अम लोगों को भीजा गया दिली हम लोग उसका डिरेक्ट्री नियंदरन कर रहे थे इसकी साथ के निदेशन में और उस टीम को कर पूछता चित्यादी होगी और उनका मानिया नियाले में बयान कराया जाए जाएगा तब सारी वजय के लिए उपाएगी अभी फिलाल हमें जो पता था जो कान दर्स की गई थी कि बच्चेया गाइब हो गई थी उनकी गाइब होने के उपरान तो उनको बरामत कर लेना हम उसे एक अच्छी सफलता मानते हैं अगर कोई भी क्रिमिनल मैटर रिपोर्ट किया जाता है उस पर पुलिस की बिल्कुल करता विबनती है कि कोई भी क्रिमिनल मैटर चाहे किसी भी वजह से हो अगर कोई क्रिमिनल मैटर में कोगरेजन्स लेना है पुलिस जरूर लेगी पुलिस वहाँ पर जो उचितकारवाई है वो करेगी अगर वो प्योरली जमीनी विबात है जो की जमीन पे दो पक्षका एक दूसरे एक पे क्लेम और काउंटर क्लेम बन रहा है तो वो जाहिर सी के बात है कि वो सीओ या उस तर के पतादिकारी डी सीलर एडियम जो उस तर के पतादिकारी है उन तर से उसका निप्टारा हो जाने के उतांती पुलिस उस पर डिसिजन दे सकता है